जहिन फ्रेंक्स अभी शाम को कुछ ऐसी टिप्स होती हैं कुछ ऐसे प्रैक्टिस होते हैं जो हमें करनी हैं और इस टिप्स और इस प्रैक्टिस से हमें सुबह उठने में हेल्प मिलेगी ये कौन-कौन से टिप्स हैं आईए जानते हैं टिप नमबर वन पहले आपको ये find out करना है कि सुभा उठना क्यों है, be specific आपको सुभा उठके करना क्या है, वो चीज आप प्लान करिए और इस साब से प्लान करिए कि डिटेल में हो, मुझे सुभे उठके पढ़ाई करनी है, बट पढ़ाई करने में मुझे कौन सा chapter करना है, वो chapter करने के बा टारगेट क्लियर होगा कि मुझे सुभे उठके ये सारी चीजे करनी है, तभी आपके माइंड में ये cycle चले होगा, आपको intention set कर लोगे, आप अपना target fix कर लोगे, और ये सबसे पहली tip है, सुभा उठने के लिए, set your intention first, that what you are going to do in the morning in a specified period of time, एक बार आपने सेट कर लिया कि मुझे ये time पे सुभे उठके मुझे ये काम करना है, ये उसके बाद आपको अपने आपको positive affirmation देना है, positive affirmation, visualization या आप उसको कुछ भी कह सकते हैं, अभी इस practice में आपको करना क्या है, इस practice में just आपकी जब भी आँख बंद होने वाली आपको नीन आ रही है, उसी time पे आपको अपने शब conscious mind को ये command देनी है, कि आपको इतने बज़े उठना है, और मैं guarantee के साथ 100% challenge के साथ देता हूँ, कि आपको जिस time को fix किया है, safe for example, मैं साड़े चार बज़े उठता हूँ सुभे, ये साड़े चार बज़े मेरा mind मुझे जगा देगा, उसके लिए मुझे क practice करने के बाद, चौथे दिन अपने आप अलाम बज़ने के पहले ही आप उठ जाएंगे, so ultimately मैं ये कहना चाहता हूँ, कि अपने आपको एक positive affirmation दीजिए, अपने subconscious mind को बता दीजिए, कि इतने सुभे उठके मुझे उठा देना, again आपका mind उस time पे active हो जाएगा, आपकी आ से बाहर आने के लिए, तिसरा point ये है, कुछ लोग मुझे पुछते हैं, कि सर, best time क्या है, sleeping कब से कब तक की जाए, तो हमें बहुत positive result आएगा, so ऐसा कोई fix time नहीं है, जब भी आपको ठीक लगता है, जब भी आपको comfortable लगता है, कि आपको इतने time से इतने time की sleeping आपके लिए best है, वो time आप follow करिए, अगर आपको नहीं पता है कि आपके लिए कौनसा time best है, तो एक काम करिए, एक fix time करिए daily सोने का, और देखिए कितने बज़े तक आपको नीद आती है, बट यहाँ पे आपको mobile, आपको अपने smartphone, आपको अपनी TV, आपने gadget से दूर रखना है, आपने आपको सोने की तैयारी करिए, और notice करिए कितने बज़े आपको नीद आती है, और next day, सुबह, without alarm आप कितने बज़े तक उठ सकते हैं, तीन शार दिन तक आपका वो time period है, जब आप record करेंगे, तो आपके लिए वो आपका time best होगा, तो यह tip number है कि आप अपना time figure out कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा time best है, तो एक बार आपने अपना time decide कर लिया, तो आपको पता चलेगा शाम का schedule और आप अपना शुबह का schedule fix कर सकते हैं उस time के हिसाब से, और शाम को सोने से पहले मैं आपको advise करूँगा कि आप एक glass पानी पीजिए, अभी एक glass पानी पीने से क्या हो जब आप सुबह उठेंगे, तो आपको urination की urge होगी, आपको urinals जाना पड़ेगा, और उस urge को पूरी करने के लिए आप अपने bed से बाहर आएंगे, और जब आप अपने bed से बाहर आएंगे, तो आपको body activate होगी, आपका mind activate होगा, और एक बार body और mind activate होगए, तो मैं बोल सक कि आप नीम से बाहर आ गए है, ये था मेरा tip number 3, कुछ लोग बोलते हैं कि alarm का कैसे use device किया जाए, और अगर सही बताओ तो आज की date में कोई alarm specially खरीद के नहीं रखता है, आप लोग जो alarm use करते हो, वो smartphone का alarm होता है, और smartphone का alarm का best use क्या है, कि वो हमेशा आपके बाजू में रह जैसे ही सुबह alarm बजा, आपने क्या क्या मोबाइल उठाया, उसको snooze कर दिया, और फिर से सो गए, ये सबसे बड़ा चैलेंज है, कि ये snoozing की habit को मोबाइल का alarm है, उसको कैसे properly utilize किया जाए, अपने morning wake up की habit formation में, सबसे पहली tip ये है, कि आप जब अपना मोबाइल पे alarm करें, तो उस set करने के बाद, आप अपने मोबाइल को दूर रखें, आप अपने मोबाइल को इतने दूर रखें कि आपको 10 कदम चलना पड़े, तो एक बार आप मोबाइल का alarm बन करने के लिए 10 कदम चलेंगे, आपकी body activate होगी, आपका mind activate होगा, अभी एक बार आपकी mind और जो मैं follow करता हूँ, जैसे कि मैं alarm हमेशा 5 मिनट के interval पे रखता हूँ, 4.30 को एक alarm बजेगा, 4.35 को alarm बजेगा, 4.55 के alarm बजेगा, so इस 5-5 मिलर के interval के बाद जब alarm बजता है, तो मुझे continuously हर 5-5 मिनट पे उठना पड़ता है बैट से, और जब मैं 5 मिनट पे बैट से उठता ह होती है, और ultimately मैं wake up हो जाता हूँ, अभी कुछ ऐसे apps हैं, जैसे alarm है, ये alarm बहुत ही effective app है, जिसमें आप जब alarm सेट करते हैं, तो वहाँ पे alarm को बंद करने के टाइम पे आपको कुछ mathematical calculations करनी होती है, और जब आप mathematical calculation करते हैं, आपका ये जो prefrontal cortex है, जो आपके cognition को control करता है, ये activate होता है, और जब ये part activate होता है, आप ultimately नीम से बाहर रहते हैं, तो अगर आप challenge face करते हैं, कि आप नीम से बाहर नहीं आ रहे हैं, तो आप phone को अपने से दूर रखिए, आप उसमें 5-5 minute के अंटर्वल पे 2-4 alarm सेट करके रखिए, और alarm आप का use करिए, जहां पे जब तक आप mathematical calculation नहीं करेंगे, alarm आफ नहीं होगा, So friends, यह जो मैंने अभी आपको habit बताई, सामको जो practice आपको करनी है, यह practice आप करिए, बट मैं ऐसा नहीं guarantee दे सकता कि एक दिन में ही सारी practice आप कर पाओगे, और next day से आप regularly morning में उठना start कर दोगे, आपको kaizen का 1% improvement principle याद रखना है, जहां पे आपको daily एक step आगे बढ़ते ज जाना है, और धीरे धीरे जो हम 21 day habit formation की बात करते हैं, यह 21 day habit formation जरूर होगा, और आप अपने आप में जो improvement है, definitely वो एक week के बाद notice करने लगोगे, यह week के बाद जब notice करोगे, धीरे धीरे और आगे बढ़ते जाएगा, और 21 days में आप मेरी साथ यहां पे खड़े होके, आप बोल सकते हो कि मैं भी 5am club में, morning club में join हो चुका हूँ, so अभी तक हमने बात की कि हम शाम को क्या planning कर सकते हैं, now अब मैं बात करूँगा, आप सुबह उठके क्या planning करोगे, so सुबह उठके आपको क्या planning करनी है, सुबह उठके आपको रोबिन शर्मा के जो 2020 principle है, इसके बारे जो एक घंटा सुबह का होता है, उसको आप 3 parts में divide करिए, 3, 20, 20, 20, 20 parts में, now part 1 में, part 1 में आपको meditation, आपको visualization, आपका जो mental exercise है, उस mental exercise में फोकस करिए, part 2, next 20 minute में आपको writing work करना है, ये creative writing work होना चाहिए, जिसमें आप अपने thoughts, आपके जो aspirations है, आपके जो goals हैं, वो आप लिखोगे, और next 20 minutes आप dedicate करिए, HIIT exercise, high intensity interval training exercise, हम बोलते हैं, हमें एक घंटा exercise करना है, कोई बोलता है, मुझे दो घंटा exercise करना है, आप exercise अपने हिसाब से कर सकते हैं, बट अगर आप minimum 20 minutes exercise करते हैं, तो ये आपकी body को इतना super charge कर देता है, आप की body healthy हो रह जाती है, पूरे दिन में कोई भी challenge को face करने के लिए, तो ये Robin Sharma के 20-20-20 principle, 20 minutes of mental practice, meditation, visualization, 20 minutes of writing practices, and 20 minutes of HIIT, high intensity interval training exercise, ये आप morning के 1 hour में कर सकते हैं, Robin Sharma के 5-20 principle को आप follow करके आप अपना 1 hour reserve कर सकते हैं, लेकिन ये 1 hour नहीं है, अगर आप ये ही practice करें, तो आप 5 बजे की जगा, 4 बजे उठ सकते हैं, ये आपको decide करना है कि आपको कितने बजे उठना है, और उसके लिए उस पहले की रात को आपको उसी हिसाब से preparation करनी है, अ एक से दो घंटा एक्स्ट्रा मतलब हर वीक के आपको 7-10 घंटे एक्स्ट्रा मिले, जैसा कि कहा जाता है, बड़े टास्क को अचीव करने के लिए सुरुआत छोटी होनी चाहिए, तो मैं आप से यही request करूँगा, कि आपको अगर ये अपना एक्स्ट्रा वन मन्त चाहिए तो आपको सुरुआत एक घंटा जली उटने से करनी होगी, हमारे बहुत सारे जो famous personalities हैं, उनकी morning habit क्या है, उसको और उसको follow करिए, देखिए आप में क्या improvement होता है, अगर आपको अभी भी कुछ doubt है, तो एक small tip में देना चाहूँगा, जो definitely work करता है, कि जब भी आपकी लग things के एक interesting principle है, अभी reverse counting कैसे करना है, reverse counting आपको 10 count करना है, अभी 10 count आप 30 से start करिए, 21 पर खतम करिए, या 49 से start करके, आप 41 पर finish करिए, 40 पर finish करिए, यह आपके उपर depend करता है, again, यहां से because of the reverse counting, आपका mind charge होगा, reactivate, so हमेशा ध्यान रखना कि आपको morning उठना है, morning में उठना है, और अपने आपको challenge करना है, यहां पर आपको अपना willpower, अपने आपको कितना improvement चाहते हैं, यह आपके उपर depend करता है, इसके लिए अगर आपको लगता है कि आपने आपको challenge नहीं कर पा रहे हैं, तो एक reward और punishment का system दीजिए, जिस दिन आप अपने challenge को अचीव करते हैं, जिस दिन आप सुबह 5 बजे उठते हैं, उस दिन अपने आपको एक positive reward दीजिए, जैसे कि आज सुबह मैं 5 बजे उठा, तो आज मैं एक extra dairy milk खाऊंगा, और जिस दिन मैं late उठा, उस दिन में एक कड़वी coffee प्योंगा, तो इस तरह से आप जिस दिन positive होगा, वो positive reward इस दिन आपने वो target miss किया है, उस दिन आपने आपको negative reward करिए, बट reward ऐसा होना चाहिए, जो आपके लिए beneficial हो, ओके, चलो, इसी बात पर आज का ये session हम यहाँ पर खतम करते हैं, जै हिंद, में आपके लिए लिएय हो, ऑर इस दो इसे जितने का बादी हो, बनापके लेखे किया है, जै हम रहे एंख़ एकारक समया चाहिए है जैं गया आपके शल्या, मैं एक रहर शो जल्या, अजिए कि हम खबत दो